फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे famous Irish poet William Butler Yeats की एक पोएम के बारे में जिसका नाम है A Prayer for my Daughter. इसे 1919 में लिखा गया था उनकी बेटी Anne के जन्म के दो दिन बाद। साथ ही इस पोएम को पब्लिश 1921 में किया गया था उनकी collection Michael Robartes and the Dancer में। फ्रेंड्स, ये जो पोएम है ये 80 लाइंस की है और 10 ऑक्टेव्स में बांटी गई है, यानी 10 8 लाइन स्टैंजाज में बांटी गई है। बात करें इसकी राइमिंग स्कीम की तो वो है A A B B C D D C. अब फ्रेंड्स, यहाँ पे पोएम के बारे में कुछ बैकग्राउंड जान लेते हैं। ये पोएम एक टावर में लिखा गया था जिसका नाम था थूर बलाइल, और उस समय जब ये पोएम लिखी गई थी तब एंग्लो आयरिश वॉर चल रहा था। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये कहीं ना कहीं पोएम को इफ़ेक्ट करती हैं। इस पोएम में ना सिर्फ हम यीट्स को अपनी बेटी के बारे में लिखते हुए सुन रहे हैं, बल्कि ये भी देख रहे हैं कि जो वॉर है वो कैसे इस पोएम को इफ़ेक्ट करता है। इस पोएम में बहुत सारी थीम्स को डिस्कस किया गया है जिसमें वुमेनहुड, सेक्सुअलिटी और ब्यूटी ये मेजर थीम्स हैं। अब अगर हम बात करें पोएट की तो William Butler Yeats एक आयरिश पोएट थे। उनका जन्म हुआ था 13 जून 1865 में और उनकी डेथ हुई थी 28 जनवरी 1939 में। वो ट्वेंटियथ सेंचुरी लिटरेचर के बहुत ही फेमस पोइट रह चुके हैं और 1923 में नोबेल प्राइज़ से भी सम्मानित किए जा चुके हैं। उनकी कई फेमस वर्क्स को हम अभी भी पढ़ते हैं जिसमें the second coming, Byzantium, sailing for Byzantium ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और पोएम को पढ़कर समझने की कोशिश करते हैं। Once more the storm is howling, यानी दोबारा से ये जो स्टॉर्म है, जो तूफ़ान है वो हाउल कर रहा है, ज़ोरों से जो तूफ़ान है वो बह रहा है और इस विंड की आवाज़ें सुनाई दे रही हैं। And half hid under this cradle hood and coverlid my child sleeps on. Friends, cradle जो होता है वो पालने को कहा जाता है। तो ये जो यीट्स की बेटी है बहुत ही छोटी है, दो दिन की, वो इस पालने में आधी ढकी हुई है और सो रही है। There is no obstacle but Gregory's wood and one bare hill. इस हवा और हमारे बीच कोई रुकावट नहीं है, ऑब्स्टेकल नहीं है, सिवाय क्या चीज़ के तो ग्रेगरीज वुड, पास ही में एक छोटा जंगल है ग्रेगरीज वुड नाम का, और एक हिल, एक छोटी सी पहाड़ी है, बस यही है जो हवा को थोड़ा रोक रही है। Whereby the haystack and roof levelling wind bred on the Atlantic can be stayed.
जहाँ पर क्या हो रहा है, ये जो ज़ोरदार हवा है, जो हे स्टैक यानी जो भूसे के बड़े बड़े ढेर होते हैं और छत, इन सब के ऊपर से बहती भी जा रही है, जिसकी शुरुआत कहाँ हुई होगी तो अटलांटिक ओशन में। यानी बहुत ही ज़ोरों की बहती हुई हवा है जो छतों को, जो भूसे के ढेर को, सबको बिगाड़ सकती है। और इनके और हमारे बीच में रुकावट के लिए क्या है तो ये जंगल और सिर्फ एक छोटी सी पहाड़ी। And for an hour I have walked and prayed because of the great gloom that is in my mind. और एक घंटे तक मैं यूं ही यहाँ पर चलता रहा हूँ और भगवान से प्रार्थना करता रहा हूँ। किस कारण? तो मेरे मन में, मेरे दिमाग में ये जो दुख फैला हुआ है उसके कारण। ऐसे जो मौसम होते हैं जब बहुत ज़्यादा हवाएं चलती हैं तो कई तरह के लोग डिप्रेशन में भी चले जाते हैं। ये जो मौसम है ये ज़्यादा अच्छा मौसम नहीं है, आपके मूड को खुश नहीं करता। तो पोएट भी कहीं ना कहीं इस मौसम से इफ़ेक्ट हो रहे हैं। I have walked and prayed for this young child an hour. मैं चलता रहा हूँ और अपनी इस बच्ची के लिए एक घंटे तक प्रे करता रहा हूँ। And heard the sea wind scream upon the tower. और साथ ही मैंने इस समुद्र से बहती हुई हवा की शोर को सुना है इस टावर में। इतने ज़ोर से हवा बह रही है कि उसका जो साउंड है वो टावर से टकराकर और भी ज़ोर से सुनाई दे रहा है। And under the arches of the bridge and scream in the elms above the flooded stream. साथ ही मैंने ये आवाज़ कहाँ सुनी है तो पास में जो ब्रिज है उसके नीचे की तरफ जो आर्च, जो कर्व गोल से बने होते हैं वहाँ सुना है। और साथ ही जो एल्म के पेड़ हैं इस स्ट्रीम के बगल में, यहाँ बगल से एक स्ट्रीम गुजरती है, नदी सी गुजरती है और बगल में एल्म के पेड़ हैं, वहाँ भी इस आवाज़ को मैं सुन सकता हूँ। यानी हवा इतनी ज़ोरों से बह रही है कि दूर दूर तक इसकी आवाज़ सुनाई दे रही है। Imagining in excited reverie that the future years had come. और साथ ही मैं इमेजिन कर रहा हूँ एक्साइटेड होके, एक रिवरी की तरह, एक दिन में देखने वाले सपने की तरह, क्या कि जो भविष्य का समय है वो आ चुका है, जो मैं फ्यूचर देखता था वो ऑलरेडी आ चुका है। Dancing to a frenzied drum out of the murderous innocence of the sea. और ये जो दिन है, जो फ्यूचर है, वो क्या कर रहा है, ऐसा लग रहा है मानो मेरे सामने एक ड्रम के बहुत ही ज़ोर के आवाज़ पर वो डांस कर रहा हो और दिखा रहा हो कि ये जो समुद्र है ये भले ही इनोसेंट है लेकिन बहुत मर्डरस भी है। यानी ये समुद्र जो है भले ही ये बुरा नहीं है, किसी का बुरा चाहता नहीं, पर दूसरों को तकलीफ़ पहुंचा सकता है। तो ऐसा एक समय आ चुका है और मैं इसे अपने सामने देख सकता हूँ। May she be granted beauty and yet not beauty to make a stranger's eye distraught. यानी मैं चाहता हूँ कि भगवान की ओर से उसे ब्यूटी मिले, वो बहुत खूबसूरत हो, लेकिन ये खूबसूरती इतनी भी ज़्यादा नहीं हो कि उसे देखकर कोई अजनबी जो है वो डिस्ट्रॉट हो जाए, पागल सा हो जाए, उसकी आंखें फटी रह जाएं।
और hers before a looking glass, या खुद उसकी आंखें कहाँ टिकी हों, एक लुकिंग ग्लास, एक आईने पे, पूरे दिन वो खुद को ही निहारती रहे। इतनी भी खूबसूरती मुझे नहीं चाहिए। For such being made beautiful overmuch, consider beauty a sufficient end. क्योंकि जब कोई इतना ज़्यादा खूबसूरत हो जाता है, जब वो सोचते हैं कि वो इतने ज़्यादा खूबसूरत हैं, तो उन्हें लगता है कि ब्यूटी जो है वो सफिशिएंट है, उससे ज़्यादा उन्हें कुछ नहीं चाहिए, और वहीं पर वो रुक जाते हैं। तो ये सही नहीं है। Lose natural kindness and maybe the heart revealing intimacy. तो साथ ही वो क्या खो देते हैं, तो अपने अंदर उनकी जो काइंडनेस होती है, जो उनका नेचर होता है बहुत ही काइंड, दूसरों की मदद करने वाला, और साथ ही एक इंटीमेसी, एक अच्छाई जो उनके दिल में होती है, वो सब कुछ वो खो देते हैं। That chooses right and never find a friend. जो चीज़ उन्हें सच्चा, अच्छी चीज़ों को चूज़ करवाती है, ये जो काइंडनेस उनके अंदर होती है वो खो देते हैं और उन्हें दोबारा कभी कोई दोस्त नहीं मिलता, कोई पार्टनर नहीं मिलता। तो मैं नहीं चाहता हूँ कि मेरी बेटी का फ्यूचर भी कुछ ऐसा ही हो और वो अपनी ब्यूटी में ही खोई रहे। Helen being chosen found life flat and dull. Helen को जब ये खूबसूरती दी गई तो उसे लगा कि उसकी ज़िंदगी क्या है, बहुत ही ज़्यादा बोरिंग है, फ्लैट एंड डल है, बोरिंग है। And later had much trouble from a fool. और फिर आगे जाके उसे क्या हुआ, एक फूल के साथ उसे बहुत ज़्यादा परेशानी हुई। ये फूल कौन था, उसका लवर था पेरिस, जिसके साथ वो भाग गई और आगे जाकर उसे बहुत कुछ झेलना पड़ा। यहाँ ये जो हेलन है, ये हेलन ऑफ ट्रॉय की बात हो रही है और इसके बारे में आप सबने ज़रूर ही पढ़ा होगा। While that great queen that rose out of the spray, being fatherless, could have her way. यहाँ इस ग्रेट क्वीन की बात हो रही है जो कि एफ्रोडाइट है। एफ्रोडाइट एक बहुत ही फेमस इसकी भी स्टोरी है, मिथ है। कहा जाता है कि इसका जन्म किससे हुआ था, तो ओशियन की वेव से, और इसलिए इसके कोई फादर नहीं थे। ये कुछ भी कर सकती थी, जो चाहती वो पा सकती थी। Yet chose a bandy legged man, legged smith for man. और फिर भी इसने जाकर किसे चुना, तो एक बैंडी लेगेड, यानी जो क्रिपल्ड है, जो ठीक से चल नहीं पाता, ऐसा एक ब्लैक स्मिथ चुना अपने हस्बैंड के लिए। और उसका क्या नाम था, Hephaestus. It's certainly that fine women eat a crazy salad with their meat, whereby the horn of plenty is undone. यानी यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल वुमेन होती हैं उनके बारे में कि वो अपनी मीट के साथ एक क्रेजी सैलड खाती हैं, यानी जो सही डिसीजन होना चाहिए उनकी लाइफ में, जितनी अच्छी उनकी ज़िंदगी हो रही है उसके साथ उन्हें एक सही डिसीजन लेना चाहिए, लेकिन वो ऐसा नहीं करती हैं। और इससे क्या होता है, ये जो हॉर्न ऑफ प्लेंटी, यानी इन्हें इनकी लाइफ में जो सफिशियंसी दी जाती है, जो भी चीज़ें ये चाहिए उन्हें मिलती है, वो सब कुछ ये खो देती हैं। इसका एग्जाम्पल ये दोनों ब्यूटीफुल क्वींस हैं।
In courtesy I have her chiefly learned, यानी सबसे पहले मैं उसे क्या सिखाऊंगा, कोर्टसी सिखाऊंगा, अच्छी आदतें सिखाऊंगा। उसे सिखाऊंगा hearts are not had as a gift but hearts are earned by those that are not entirely beautiful. कि दूसरों का जो दिल है वो आपको तोहफे में नहीं मिलता, बल्कि आपको उनका दिल जीतना पड़ता है। लोगों का अफेक्शन, उनका प्यार जो है वो आपको जीतना पड़ता है और इसके लिए आपका खूबसूरत होना ज़रूरी नहीं है। ये काम वो भी करते हैं जो बिल्कुल भी ब्यूटीफुल नहीं हैं। कैसे? अपने अच्छे बिहेवियर से। Yet many that have played the fool for beauty's very self has charm made boys. साथ ही यहाँ ये भी बता रहे हैं कि बहुत सारे लोग जो हैं जो बहुत फुलिश रहे हैं और ज़िंदगी भर खूबसूरती की तलाश में रहते हैं, वो क्या हुआ है उनके साथ, वो आगे जाकर एक ब्यूटीफुल वुमेन ना पाकर एक अच्छी, एक कोर्टियस वुमेन को पाते हैं। एक वुमेन की अच्छाई को देखकर उनका जो दिल है वो बदल जाता है। And many a poor man that has roved, loved and thought himself beloved. और बहुत बार जो पुअर मैन होते हैं, जो यूं ही घूमते फिरते रहते हैं, उनका कोई ठिकाना नहीं होता, उन्हें लगता है कि उन्हें प्यार किया जा रहा है, सिर्फ खूबसूरती देखकर ही वो ऐसा सोचते हैं। From a glad kindness cannot take his eyes, वो किसी औरत की अच्छाई से अपनी आंखें हटा नहीं पाते हैं। यानी पोएट बेसिकली समझा रहे हैं कि खूबसूरती बहुत बड़ी चीज़ है, शुरू में आपको लगेगा कि खूबसूरत होना सब कुछ है, लेकिन अच्छा बिहेवियर धीरे-धीरे आपकी सोच को बदल देता है और ये सारे एग्जाम्पल्स इसे प्रूफ करते हैं। May she become a flourishing hidden tree. मैं चाहती हूँ, चाहता हूँ कि मेरी जो बेटी रहे वो फ्लरिश करे, वो ग्रो करे, लेकिन एक हिडन ट्री की तरह जिस पर किसी की नज़र ना पड़े। वो ग्रो करे लेकिन दूसरों की आंखों में ना चढ़े। That all her thoughts may like the linnet be. और मैं चाहता हूँ कि उसकी सारी जो सोच है वो लिनेट की तरह हो। लिनेट के बारे में आपको पता होगा फ्रेंड्स, लिनेट बर्ड को कहा जाता है जो बहुत ही अच्छा गाती है। तो मैं चाहता हूँ कि उसकी जितने भी सोच हों वो उस लिनेट पक्षी की तरह हों, बिल्कुल मीठे। And have no business but dispensing round their magnanimities of sound, जिनका और कोई काम ना हो बल्कि वो अपनी अच्छाई को, अपनी प्लेजेंट साउंड को दुनिया तक पहुंचाएं। यानी उनकी खूबसूरती पर फोकस ना किया जाए बल्कि उनकी अच्छी सोच पर फोकस किया जाए। Nor but in merriment begin a chase, nor but in merriment a quarrel. मैं चाहता हूँ कि ज़िंदगी भर अगर वो कभी खुश हो, कभी किसी चीज़ से झगड़ा करे, तो ये सब कुछ क्या हो, एक मेरीमेंट की तरह हो, बिल्कुल मजाक में हो। यानी कोई उसे परेशान भी करे तो ये छोटा सा मजाक हो, वो किसी से झगड़ा करे तो ये भी एक मजाक हो। मैं उसके लिए बस इतना ही चाहता हूँ। Oh may she live like some green laurel rooted in one dear perpetual place. मैं चाहता हूँ कि वो एक हरे लॉरेल की पेड़ की तरह हो जो हमेशा क्या करे, एक सिंगल जगह पर रुकी रहे, वहीं पर उसका घर हो, वहीं पर वो टिकी रहे। मैं बस यही चाहता हूँ अपनी बेटी के लिए।
My mind, because the minds that I have loved, the sort of beauty that I have approved, prosper but little. मेरा दिमाग, चूँकि जिस तरह के दिमाग को, जिस तरह की सोच को मैंने पसंद किया है, प्यार किया है, जिस तरह की खूबसूरती को देखकर मैंने उसे अपना बनाना चाहा है, मैं जिसकी तरफ अट्रैक्ट हुआ हूँ, वो सब क्या करती हैं, बहुत कम प्रॉस्पर करती हैं, वो सही नहीं हैं। Has dried up of late, और इसलिए मेरा ये जो दिमाग है वो अभी कह सकते हैं सूख सा गया है, सही डिसीजन नहीं ले पा रहा है। Yet knows that to be choked with hate may well be of all evil chances chief. फिर भी मैं जानता हूँ, मेरा दिमाग ये जानता है कि अगर आपके अंदर सिर्फ ईविल चांसेस हों, हेट हो, यानी आपके दिमाग में सिर्फ नफ़रत भरी हो, तो जितनी भी बुराइयां हैं, जितने भी ईविल चांसेस हैं, उनमें वो चीफ है, सबसे बड़ी है, सबसे गंदी है। यानी नफ़रत सबसे गलत चीज़ है और ये आपके दिमाग में नहीं आनी चाहिए। If there is no hatred in a mind, अगर किसी के दिमाग में कोई हेट्रेड नहीं है, कोई नफ़रत नहीं है, assault and battery of the wind can never tear the linnet from the leaf. तो क्या होगा, ये जो हवा का डिस्ट्रक्शन है, जो असॉल्ट, जो एक तरह से अटैक कर रहा है ये विंड, उसे कभी भी ये जो लिनेट है ये इस पेड़ से, इस पत्ते से दूर नहीं होगी। यानी चाहे हमारे साथ कितना भी बुरा क्यों ना हो, अगर हमारा जो मन है वो साफ़ है, अगर हमारी सोच सही है, तो हम कभी भी अपने रास्ते से नहीं हटेंगे, कभी भी दूसरों के लिए गलत नहीं सोचेंगे। And intellectual hatred is the worst. अब जो हेट्रेड हमारे दिमाग में होती है, इंटेलेक्चुअल होती है, जो हमारे दिमाग में जन्मी होती है, वो सबसे बुरी होती है। So let her think opinions are accursed. तो मैं चाहता हूँ कि वो ऐसा सोचे कि जो आपकी ओपिनियन है, आपकी राय जो है वो एकर्स्ड है, यानी दूसरों को जल्दी देनी नहीं चाहिए, उनसे बचना चाहिए, अपने ओपिनियंस को खुद तक ही रखना चाहिए। Have I not seen the loveliest woman born out of the mouth of plenty's horn. Friends, ये लवलीएस्ट वुमेन कौन है? ये है मॉड गॉन, जो कि डब्ल्यू बी यीट्स की एक क्रश थी और उन्होंने यीट्स को रिजेक्ट कर दिया था। तो यीट्स कह रहे हैं कि क्या मैंने नहीं देखा है दुनिया की सबसे खूबसूरत लड़की को जन्म लेते हुए जिसके पास माउथ ऑफ प्लेंटीज हॉर्न था, यानी किसी चीज़ की उसे कोई कमी नहीं थी। Because of her opinionated mind barter that horn and every good. और उसने अपनी इस माइंड के लिए जिसमें बहुत ज़्यादा सोच है, हमेशा वो खुद ही करनी चाहती है, उसने क्या किया, अपने इस हॉर्न का, अपनी जो सफिशिएंट लाइफ है और जो भी अच्छा है उनका सौदा कर लिया, बार्टर कर लिया, यानी उनका सौदा कर लिया। और वो भी किस चीज़ के लिए? By quiet nature's understood for an old bellows full of angry wind.
और वो सब कुछ किसके लिए? एक ओल्ड बेलोज, एक बूढ़े आदमी के लिए, जिसके अंदर क्या भरा हुआ है? एंग्री विंड, यानी बहुत ज़्यादा गुस्सा। वो अपनी लाइफ में सब कुछ पा चुकी थी, एक सफिशिएंट औरत थी वो, लेकिन उसने अपनी खूबसूरती पर घमंड करते हुए एक बूढ़े आदमी से शादी कर अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर ली। Considering that all hatred driven hence, ये सोच कर जो भी हेट्रेड है हमारे मन में उन सबको दूर कर दिया जब जाता है, the soul recovers radical innocence, तो हमारी जो सोल है वो रेडिकली प्योर हो जाती है, इनोसेंट हो जाती है, यानी पूरी तरह से हमारी सोल जो है वो प्योर हो जाती है। And learns at last that it is self delighting, self appeasing and self affrighting. और फिर हमें क्या पता चलता है कि हमारी जो सोल है वो खुद को डिलाइट करती है, खुद को खुश करती है, खुद को अपीज़ करती है, शांति पहुंचाती है और खुद को अफ्राइट करती है, यानी डराती है। हमें दूसरों की ज़रूरत नहीं है, ये सारे इमोशंस हमें अपने खुद के सोल से मिलते हैं। And that its own sweet will is heaven's will. और जो भी स्वीट will, जो भी उसकी इच्छा होती है वो क्या है? हेवन की इच्छा है, गॉड की इच्छा है। यानी जब हम बिना नफ़रत के साफ मन से सोचते हैं तो हमारा डिसीजन बिल्कुल सही होता है। She can through every face should scowl and every windy quarter howl. तो जब भी मेरी बेटी, जब भी उसके सामने लोग क्या करेंगे, स्काउल करेंगे, गुस्साएंगे या गुस्से में उससे कुछ कहेंगे, उसे विंड की ये जो हाउल है, विंड की ये जो आवाज़ है, हर जगह सुनाई देगी। और every bellows burst be happy still. और जब हर एक इंसान उस पर बर्स्ट करेगा, गुस्सा करेगा, तब भी वो खुश रहेगी। कितनी भी परेशानियां क्यों ना आ जाए, अगर उसका सोल प्योर रहेगा, वो अपने ब्यूटी पर घमंड नहीं करेगी, तो क्या होगा, वो खुश ज़रूर रहेगी। And may her bridegroom bring her to a house where all's accustomed and ceremonious. और मैं चाहता हूँ कि उसका जो ब्राइड ग्रूम हो, जो उसका होने वाला हस्बैंड हो, वो उसे एक ऐसे घर में ले जाए जहाँ सब कुछ अकस्टम्ड हो, यानी कस्टम के अनुसार, रीति रिवाजों के अनुसार किया जाए, अकस्टम्ड और सेरेमोनियस घर में ले जाए। और इसका कारण क्या है? For arrogance and hatreds are the wares peddled in the thoroughfares. क्योंकि ये जो एरोगेंस होता है कि मैं सबसे ज़्यादा सुपीरियर हूँ, और जो हेट्रेड, जो नफ़रत होती है, वो कहाँ मिलती है हमें? पेडल्ड इन द थॉरोफेयर्स, यानी हम कह सकते हैं ये सड़कों पर बिकती है, इसे पाना बहुत आसान है। नफ़रत करना, खुद को दूसरों से ऊपर समझना, इस तरह की सोच को पाना मुश्किल नहीं है। लेकिन how but in custom and ceremony are innocence and beauty born. लेकिन जब हम कस्टम्स में, ट्रेडिशंस में रहते हैं, सेरेमनी को फॉलो करते हैं, लोगों की रिस्पेक्ट करते हैं, तो वहाँ पर क्या होता है? इनोसेंस होती है, एक तरह की प्योरिटी होती है और साथ ही खूबसूरती होती है। वो जो खूबसूरती है वो रियल ब्यूटी है, स्किन की ब्यूटी जो है वो कुछ नहीं है।
Ceremonies a name for the rich horn. ये जो सेरेमनी है, जो ट्रेडिशन है, वो क्या है? एक कह सकते हैं एक सिंबल है उस रिच हॉर्न का, जो सफिशियंसी की हम बात कर रहे हैं कि हर औरत खुद में संतुष्ट रहे, उसके लिए एक सिंबल है ये ceremony. And custom for the spreading laurel tree. और जिस पेड़ की तरह वो चाहते हैं कि उनकी बेटी ग्रो करे, एक ही जगह पर रह कर ही बढ़े, दूसरों से छिपी रहे, वो है कस्टम। तो यहाँ पर फ्रेंड्स ये पोएम ख़त्म होती है। पोएम में बेसिकली पोएट जो है वो अपनी बेटी के फ्यूचर को इमेजिन कर रहे हैं, लेकिन इसमें बहुत तरह की अलग-अलग जो उनकी थीम्स हैं वो नज़र आ रही हैं कि किस तरह की एक लाइफ एक वुमेन को जीनी चाहिए, किस तरह की सोच उसे रखनी चाहिए और कहीं ना कहीं ब्यूटी जो है वो आखिर क्या है, इसे भी डिस्कस किया गया है। तो फ्रेंड्स ये थी William Butler Yeats की poem a prayer for my daughter. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करें।